प्याज निर्यात पर नया export सिस्टम ला सकती है सरकार, चुनिंदा निर्यातकों की मनमानी रोकने की है पूरी तैयारी। दरअसल केंद्र सरकार ने प्याज निर्यात पर बैन को 31 मार्च तक बढ़ा दिया है, लेकिन मॉरिशस, बांग्लादेश समेत कुछ देशों को प्याज निर्यात करने की अनुमति दी गई है। ऐसे में प्याज निर्यातकों ने बेहतर export सिस्टम की मांग केंद्र सरकार से की है। दरअसल निर्यातकों को चिंता सता रही है कि केंद्र सरकार कुछ चुनिंदा निर्यातकों को प्याज निर्यात की अनुमति दे सकती है। ऐसे में ट्रेड बॉडी एचपीए ने प्याज निर्यात के लिए निष्पक्ष और न्यायपूर्ण सिस्टम देने का अनुरोध किया है। ऐसे में अनुमान जताया जा रहा है कि सरकार प्याज export को लेकर नीति नियमों को और सख्त कर सकती है। केंद्र सरकार ने बीते कई महीनों से प्याज निर्यात पर बैन लगा रखा है ताकि घरेलू सप्लाई और कीमतों को कंट्रोल किया जा सके। हालाँकि किसानों की फसल आने पर मंडियों में बड़ी प्याज की आवक ने उन्हें सही कीमत मिलने में बाधा बन गया है। बीते सप्ताह कुछ मंत्रियों की ओर से प्याज निर्यात बैन हटने की बात कही गई थी, लेकिन बाद में ऑफिशियल सर्कुलर में मंत्रालय ने प्याज निर्यात पर बैन बरकरार रखने की घोषणा की और कहा कि बैन 31 मार्च तक बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार ने अपने सर्कुलर में कहा कि प्याज निर्यात को 31 मार्च तक के लिए बढ़ाया जा रहा है, लेकिन कुछ देशों को तय सीमा के भीतर प्याज निर्यात किया जाएगा। केंद्र के सर्कुलर के अनुसार बांग्लादेश, मॉरिशस, बहरीन और भूटान को चौपन हजार सात सौ साठ टन प्याज के निर्यात की मंजूरी दी गई है। ऐसे में प्याज निर्यात के लिए कुछ चुनिंदा निर्यातकों को ही अनुमति मिलने की बात कही गई है। इसको लेकर निर्यातकों ने न्याय संगत export सिस्टम की मांग कर डाली है। Trade body horticulture produce exporter association ने केंद्र सरकार से प्याज निर्यात के लिए निष्पक्ष और न्यायपूर्ण सिस्टम बनाने का अनुरोध किया है। सरकार विदेश मंत्रालय की सिफारिशों के आधार पर कुछ चुनिंदा निर्यातकों को निर्यात शिपमेंट आवंटित करने से परहेज करेगी। इससे पहले कहा गया है कि कुछ निर्यातक विदेशों तक अपनी पहुँच रखते हैं और अपनी सरकारों से भारत से प्याज निर्यात का अनुरोध करने और उन्हें अपनी पसंद के निर्यातकों को नामित करने के लिए कहते हैं। ऐसे में प्याज निर्यातकों के साथ न्याय करने की मांग की गई है। एचपीए ने इससे पहले सरकार को निर्यात और सामान वितरण के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसेस लागू करने का भी सुझाव दिया था। Bureau report, market times TV.